ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ट्रिकी वीडियो है। तो आपको एग्ज़ाम में कुछ इस प्रकार के मल्टीप्लिकेशन, कुछ special प्रकार के मल्टीप्लिकेशन दिए जाते हैं, जो कि एग्जामिनर को पता होता है कि ये ट्रिक से बन सकते हैं, इसमें काफ़ी ज़्यादा कम टाइम लगेगा, लेकिन स्टूडेंट्स को नहीं पता होते हैं कि ये ट्रिक से बनेगा। एग्जामिनर इसलिए ये क्वेश्चन देते हैं ताकि आप बेसिक से बनाएं और बेसिक से बनाते वक्त आपका ज़्यादा टाइम खर्चा कर कर दें, लेकिन ये ट्रिक से एग्जामिनर जानता है कि ये ट्रिक से बन जाएगा। तो इस ट्रिक को सीखने के लिए लास्ट तक बने रहें। अब देखिए ये ट्रिक जो है, पहले समझ लेते हैं ये ट्रिक कब लगेगा। तो देखिए जब हमारा यूनिट डिजिट का सम यानी एट और टू, यहाँ पर यूनिट डिजिट क्या है, जब दो मल्टीप्लिकेशन में यूनिट डिजिट दो होंगे तो इनका सम जब हमारा टेन आएगा तभी ये हमारा ट्रिक लगेगा। और जो हमारा टेंस डिजिट है ये हमारा इक्वल होना चाहिए। जैसे यहाँ पर नाइन बराबर नाइन और यहाँ पर भी नाइन है, यहाँ पर एट है, यहाँ पर भी एट है, और यूनिट डिजिट हमारा यहाँ पर तीन है और यहाँ पर सेवन है, तो इन दोनों का सम कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा। अब इसमें देखते हैं तो यहाँ पर तीन है, यहाँ पर सात है, तो इन दोनों का सम कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा। और यहाँ पर इलेवन है और यहाँ पर भी इलेवन, यानी कि ये दोनों बराबर हैं। फिर यहाँ पर वन है, यहाँ पर नाइन, तो इन दोनों का सम कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा। और यहाँ पर टू है, फिर यहाँ पर टू है, तो ये दोनों तो इस इस टाइप के जो खास ये ट्रिक है वहाँ पर लगेंगे। अब देखिए ये ट्रिक अप्लाई कैसे करेंगे, यानी कि कैसे मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं एट और टू जो डिजिट का सम हो रहा है टेन, जिस डिजिट का सम है यानी एट और टू, उसको मल्टीप्लाई करके लिख देना। यानी कि यहाँ पर हम सोलह लिख दिए और जो बराबर वाला है यानी नाइन दोनों में बराबर है, तो नाइन का अगला टर्म क्या होता है, टेन, टेन नाइन जा नाइन्टी, यानी इसका मल्टीप्लिकेशन कितना हो गया, नाइनटीन नाइन्टी सिक्सटीन। फिर यहाँ पर थ्री और सेवन का मल्टीप्लाई हो जाएगा ट्वेंटी वन, एट और अगला टर्म नाइन होता है तो एट नाइन जा सेवेंटी टू। फिर यहाँ पर सेवन और थ्री का मल्टीप्लाई लिख देंगे twenty one, eleven into twelve करेंगे, ये बराबर वाला एलेवन है, एलेवन इंटू ट्वेल्व करेंगे वन थर्टी टू आ जाएगा। फिर नाइन इंटू वन करेंगे तो नाइन आएगा, तो जीरो नाइन लिखेंगे। और फिर जो बराबर वाला है टू है बराबर वाला, तो टू को अगले टर्म यानी कि थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो छः आ जाएगा। तो आप हमको कमेंट में इसका, इसका और इसका आंसर ज़रूर बताएं, ट्रिक के साथ बताएं।